नमस्कार, एक common question जो हर एक law student के मन में उठता है कि आखिर उन्हें internship कब start करनी चाहिए, कौन से semester से वो internship कर सकते हैं, किस court में करना चाहिए, इत्यादी इत्यादी आज के इस वीडियो में हम इसी बात पर सर्चा करेंगे और आपको मैं यह बताऊंगा कि आपको intensive कब start करनी चाहिए, चाहे आप 5 साल की B.A. L.L.B. कर रहे हों या फिर 3 साल की L.L.B. कर रहे हों इससे फर्क नहीं पड़ता, आपको intensive तभी start करनी चाहिए, जब आपका basic law की ज जानकारी का मतलब क्या होता है, basic law की जानकारी का मतलब यह हुआ, कि वैसे subject जो बहुत ही common है, और आपको जानना ही चाहिए, जैसे यदि हम criminal law की बात करें, तो criminal law में IPC Indian Penal Code, दूसरा है CRPC Criminal Procedure Code, और तीसरा है evidence law, जो की law of court भी कहा जाता है, इनके बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है, और साथ के साथ Constitution of India, कम से कम यदि यह चार paper आप पढ़ चुके हैं, तो आप criminal lawyer के अंदर intensive कर सकते हैं, इसमें कोई issue नहीं है, अब आप में से कुछ ऐसे लोग होंगे, जो civil lawyer के अंदर intensive करना चाहेंगे, इसके लिए आपको basic subjects जैसे civil procedure code, family law, succession act, matrimonial dispute से related और भी जितने अलग-अलग तरीके के act हैं, जैसे Muslim law हो गया, या फिर आप domestic balance की बात करते हैं, हिंदू marriage act है, succession act है, ये सारी चीजें आपको clear होना चाहिए, property law ये भी clear होना चाहिए, यदि इन तमाम act के बारे में आपके पास जानकारी है, तो आप civil lawyer के अंदर जा करके intensive कर सकते हैं, अब question आएगा, कि देखिये ये जो मैं बता रहा हूँ, कोई जरूरी नहीं कि आपके law school का syllabus इसी के according based हो, हो सकता है, वो पहले semester में IPC पढ़ाये हैं, और जा करके fifth semester में आपको CPC पढ़ाये, तो मैं आपको दोनों structure बता दिया, जितना जल्दी आप इन laws को complete कर ले इन papers को पढ़ ले, उतना जल्दी आप उस particular area में internship कर सकते हैं, इससे आपका फायदा होगा, अब अगला question आ सकता है, कि sir क्या जरूरी है ये पढ़ना, इसको बिना पढ़े क्या हम internship नहीं कर सकते, देखिये कर तो सकते हैं, लेकिन यदि हम output की बात करें, तो मैं आपको बता इसकी पढ़ाई कर रहे हैं, और उन्होंने theory नहीं पढ़ा है, तो क्या उनको direct operation theater में भेजना उजित होगा क्या, वो क्या apply करेंगे, unless उनके पास कोई जानकारी नहीं होगी, उनके पास theoretical knowledge नहीं होगी, वो किस तरीके से उन तमाम knowledge को वो operate करते समय यूज़ करेंगे, नहीं ठीक उसी परकार से law में भी कुछ इसी तरीके की बाते होती है, यदि आप law की जानकारी नहीं रखते हैं, उन तमाम acts को नहीं पढ़ा है, आप उससे related court cases को नहीं पढ़ा है, तो आप आखिर क्या सिखोगे, कैसे आप knowledge को apply करोगे, और कौन से knowledge को apply करोगे, जब आपके पास theoretical knowledge होगा ही नहीं, तो मैं आपको suggest करता हूँ कि आप थोड़ा patience रखे, और इन तमाम papers को जब तक आप नहीं पढ़ें, तब तक intensive करना एक तरीके से बेवकूफी हो सकती है, क्योंकि आपके द्वारा जो मेहनत किया जाएगा intensive में, उसके proportional way में आपको output कभी नहीं मिल सकता है तो पहले आप इन से और कर लें, कि इन तमाम subjects को आप अच्छे से पढ़ दिये हैं, अब अलग-अलग college का structure अलग हो सकता है, यदि मैं Delhi University Faculty of Law की बात करूँ, तो यहाँ पे कम से कम 3 semester, कम से कम 3 semester आपको intensive नहीं करनी जाएए, उसका कारणिया है कि पहले 3 semester में आपका जो भी basic course है, basic paper है, वो खतम कर दिया जाएगा, और उसके बाद आप चाहे civil में जाएं, या फिर criminal में जाएं, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, कोई सुनी है, लेकिन बहुत सारे student क्या होते हैं, कि first semester में admission लिया और पहुंच गए कोट, इससे कोई खास फायदा आपको नही इसा होता है, अब इस बात को आपको समझना पड़ेगा, कि ये जो law की books होती है, law की जानकारी होती है, अलग-अलग तरीके के acts होते हैं, ये एक lawyer का tool है, वो आपका हतियार है, और यदि उन हतियार के बारे में आपको जानकारी नहीं है, तो आप उसका use कैसे करोगे, ये कह नहीं problematic होगा, तो थोड़ा patience रखिए, आप पहले इन तमाम papers को धंग से पढ़ लिजिए, और उसके बाद आप intensive कीजिए, इससे फायदा ये होगा, कि आपका output ज्यादा होगा, और आपको subject में मजा आएगा, court के procedures को आप तभी समझ सकते, जब आप procedural law जैसे CRPC, CPC, etc. आपक के मन में कोई प्रस्ण है, तो नीचे comment box में आप जाकर के पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि उसका जबाब आपको दे दूँ, यदि या वीडियो आपको पसंद आया है, तो आप इसे like करें, इस channel को subscribe करें, और अपने जानने वालों को इसके बारे में बताएं, उन को share करें, चलिए फिर से मिलते हैं किसी और topic में, तब तक के लिए नमस्कार, जैहन,